दोस्तों, Bihar में अभी रसोईया के पदों पर नई भर्ती निकाली गई है, जिसके लिए आवेदन प्रक्रिया ऑफलाइन माध्यम से शुरू कर दिया गया है। कैसे आवेदन करेंगे जिसकी पूरी जानकारी हम बताएंगे। साथ ही साथ इस बहाली में कौन कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, उसकी उम्र क्या होगी, उनकी योग्यता क्या होगी, चयन प्रक्रिया किस प्रकार होगा, सैलरी क्या मिलेगी, इन तमाम जानकारी को इस वीडियो में हम कवर करेंगे, जिससे आपको पूरी डाउट और कंफ्यूजन आपका दूर हो पाए। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ इसे एक लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें इस प्रकार की लगातार अपडेट के लिए। भर्ती से जुड़ी पूरी जानकारी समझने के लिए गूगल ओपन करें, टाइप करें online update STM, first website मिलेगा जिसको ओपन करना है। नीचे लेटेस्ट जॉब वाले सेक्शन में मिलेगा Bihar Cook Vacancy, जिस पर आपको क्लिक करना है। पूरी जानकारी इस वैकेंसी से जुड़ी आपको बताई गई है। नीचे स्क्रॉल कर कर आएंगे, यहाँ पर पात्रता बताई गई, चयन प्रक्रिया बताई गई और पूरी जानकारी अगर आप जानना चाहते हैं तो यहाँ पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन का भी आपको लिंक मिलता है, जिस पर क्लिक करेंगे आपके सामने आपका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है खुलकर आएगा। देखेंगे नोटिफिकेशन समाहरणालय Munger के तरफ से निकाला गया है, जिला खेल कार्यालय द्वारा। और यहाँ पर देखेंगे अल्पकालीन आम सूचना जारी किया गया है। यहाँ पर क्लियर बताया गया है कि मुख्यमंत्री खेल विकास योजना अंतर्गत एकलव्य राज्य आवासीय प्रशिक्षण केंद्र बॉक्सिंग का संचालन इंडोर स्टेडियम किला परिसर जो कि Munger में पड़ता है यहाँ पर किया जा रहा है, जिसमें 20 प्रशिक्षु मतलब 20 कैंडिडेट जिनको ट्रेनिंग दिया जा रहा है वो इसमें शामिल है और एक प्रशिक्षक है जो ट्रेनिंग बच्चों को उपलब्ध करवाएंगे वो रहेंगे। इनका जो प्रशिक्षण की अवधि है बताया गया कि 300 दिनों तक ये संचालित होगी। इसके लिए जो भी ट्रेनर है साथ ही साथ जो भी बच्चे ट्रेनिंग लेंगे उनको दो टाइम प्रतिदिन बताया गया कि दो समय जो है उन्हें नाश्ता और दो समय भोजन जो है विभाग के द्वारा उपलब्ध कराए गए हैं, जिसके लिए मेन्यू भी उपलब्ध हो चुके हैं कि क्या इनको भोजन देना है। तो इनके लिए भोजन बनाने वाले जो भी रसोईया होते हैं उनकी आवश्यकता है, साथ ही साथ सहायक रसोईया की भी आवश्यकता है। जो भी रसोईया और सहायक रसोईया इसमें शामिल किए जाएंगे तो रसोईया के पदों पर जो जो भी लोग का चयन होगा उनका जो सैलरी होगा यहाँ पर बताया गया है छः हजार रुपये प्रति माह दिए जाएंगे। और जो सहायक रसोईया होंगे जो हेल्पर के रूप में काम करेंगे तो उन्हें तीन हजार रुपये प्रति माह के रूप में ये दिए जाएंगे। ये जो आपकी वैकेंसी होगी फिलहाल आपकी जो अवधि होगा ग्यारह महीनों का है। ग्यारह महीने बाद अगर इनको आवश्यकता पड़ती है तो ये आपको आगे बढ़ाएगी, अन्यथा आपको यहाँ से निकाल भी दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए पूरी जानकारी दिया गया कि पद का नाम रसोईया है, जिसमें एक पद है, योग्यता आपकी आठवीं पास इसमें मांगी गई, साथ ही साथ उम्र जो है अठारह से पैंतालीस वर्ष होगी, सैलरी आपके मिलेंगे छः हजार रुपये। सहायक रसोईया की एक पद है, आठवीं उत्तीर्ण कम से कम है तो आवेदन करेंगे। अठारह से पैंतालीस वर्ष आपकी उम्र है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। इसमें भी आपकी सैलरी जो मिलेगी तीन हजार रुपये आपको मिलेंगे। अब यहाँ पर बताया गया कि जो इच्छुक उम्मीदवार है जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं तो सबसे पहले आवेदन पत्र जिसका लिंक यहाँ पर इसी पीडीएफ में है, ये आपके आवेदन पत्र है, इसे भरना होगा। इसके अलावा आपके पास बायोडाटा है तो बायोडाटा आपको भरना है। इस पर आपको एक फोटो चिपकानी है, जो कि फोटो की जानकारी आपको दिए गए हैं। योग्यता से संबंधित जो भी प्रमाण पत्र होंगे या आपके पास अनुभव प्रमाण पत्र होंगे तो उन सभी का जीरोक्स करवाकर और उसके नीचे आप अपना इस प्रकार साइन जरूर करेंगे। स्व अभिप्रमाणित छाया प्रति जो है दिनांक चौदह ग्यारह दो हज़ार तेईस संध्या पाँच बजे तक निबंधित डाक के माध्यम से आपको इससे भेजना है। अब इसे भेजना कहाँ है तो उसकी जानकारी यहाँ पर दिया गया है। जिला खेल पदाधिकारी का कार्यालय, इंडोर स्टेडियम, किला परिसर, Munger, इन जगह पर भेजना है। पिन कोड आपको बताया गया है कि इक्यासी बारह जीरो एक ये इनका पिन कोड है, इस पर आपको भेज देनी है। बाकी ये आपकी आवेदन फॉर्म है, इसमें सबसे पहले पद का नाम बताएंगे कि रसोइया या सहायक रसोइया के लिए आवेदन करेंगे। आपका नाम, पिताजी का नाम, माताजी का नाम, आपकी जन्म तिथि, साथ ही साथ आपके जो एड्रेस होंगे जो पत्राचार वाला और आपका अस्थायी address, mobile number, email ID ये डालना है। फोटो चिपकाकर इस पर भी आपको साइन नीचे कर देनी है। अब यहाँ पर योग्यता से संबंधित जो भी आपके पास प्रमाण पत्र है, जैसा अगर मान लीजिए आप मैट्रिक पास है तो मैट्रिक आपने जो पास किया उसमें कितना आपको जो है प्राप्तांक मिले हैं वो आप यहाँ पर बताएंगे। मान लीजिए आपको 350 नंबर मिले हैं 500 में, तो यहाँ पर 500 लिखिएगा। साथ ही साथ क्या प्रतिशत है, किस वर्ष आपने पास किया है, किस स्कूल से पास किया है वो बताएंगे। अगर मान लीजिए आप इंटर भी पास है तो इंटर की जानकारी देंगे, स्नातक है तो स्नातक और पीजी किए हैं तो उसकी भी जानकारी आप देंगे। अगर आपके पास कोई अनुभव है तो अनुभव की भी जानकारी आप दे पाएंगे। उसके अलावा जब आप नीचे आएंगे यहाँ पर आपको स्थान लिखना है, साथ ही साथ आपका जो भी डेट होगा, जिस डेट को फॉर्म को फिल कर रहे हो डेट, और यहाँ पर आपको सिग्नेचर कर देनी है। इसके बाद यहाँ पर नीचे कुछ जानकारी दिए गए हैं किसके लिए जो भी डेट लाइन दिए गए हैं यहाँ पर बताया गया कि चौदह ग्यारह तक ही आपके फॉर्म पाँच बजे तक आपको प्राप्त करना है, तो उसके बाद अगर आप फॉर्म जमा करेंगे तो स्वीकार नहीं किए जाएंगे। बाकी आवेदन पत्र जो है आपको Munger N I C dot in के वेबसाइट पर आपको उपलब्ध करा दिए गए, जहां से आप जाकर देख पाएंगे। चार नंबर में बताया गया कि आवेदन पत्र के साथ दो संबंधित जो डाक टिकट साट कर लिफाफा संलग्न कर कर अवश्य रूप से भेजे, वरना जो है उनके बिना आपको आगे की सूचना जो है नहीं दी जाएगी। इसके अलावा बताया गया है कि योग्यता एवं जन्म तिथि के आधार पर अभ्यर्थी का चयन किया जाएगा। अभ्यर्थी Munger जिला का अस्थायी निवासी होना चाहिए। संबंधित प्रमाण पत्र भी संलग्न करना होगा। चयन के उपरांत जो भी अभ्यर्थी है जिनका भी चयन होगा उन्हें इंदौर स्टेडियम के तीन किलोमीटर के दायरे में आवासित होना होगा। आपको रहने के लिए कोई भी सुविधा जो है इंडोर स्टेडियम जो है आपको उपलब्ध नहीं कराएगी, इन बातों को ध्यान रखिएगा। अब इसमें चयन कैसे होगा तो बताया गया कि अगर आप आठवीं पास होंगे तो इसमें दस अंक मिलेंगे। अगर मान लीजिए आप मैट्रिक पास होंगे तो दस अंक मिलेंगे। अगर आप उच्च शिक्षा जैसे इंटर किए होंगे तो पंद्रह अंक मिलेंगे। मतलब इस प्रकार कुल सौ अंक आपको मिलेंगे।
पीजी वाले कैंडिडेट होंगे तो आपको 20 अंक मिलेंगे। इसके अलावे यहाँ पर अगर मान लीजिए आपने इस रसोईया वाले पद पर अगर अप्लाई करते हैं तो इन पदों में अगर आपने किसी भी प्रकार के प्रशिक्षण लिया है तो उसके लिए 10 अंक मिलेगा। अनुभव के लिए भी आपको 20 अंक है। तीन साल से अधिक अनुभव है तो 20 अंक आपको मिलेंगे। एक साल से तीन साल के बीच अनुभव होगा तो आपको यहाँ पर 10 अंक मिलेंगे। एक साल से कम अनुभव होगा तो पाँच अंक मिलेंगे। कुल मिलाकर सौ अंक यहाँ पर निर्धारण किया गया। तो मान लीजिए जितने भी कैंडिडेट आवेदन करेंगे, जिनका भी अधिक योग्यता होगा, जिनके पास एक्सपीरियंस होगा, उन कैंडिडेट का इस पर चयन किया जाएगा। यदि दो अभ्यर्थी अगर सामान्य अंक वाले पाए जाते हैं तो उम्र में वरीयता दिए जाएंगे, जिनका उम्र अधिक होगा उन कैंडिडेट को इसमें चयन किया जाएगा। साथ ही साथ इसमें जिनका भी चयन होगा तो चयन के लिए बताया गया कि पांच जो अभ्यर्थी है उनकी वरीयता मेधा सूची बनाई जाएगी और उसका जो डिटेल है इनके आधिकारिक वेबसाइट, इस वेबसाइट पर प्रकाशित किए जाएंगे। सफल कैंडिडेट जिनका भी मेधा सूची आएगा उससे पंद्रह दिनों के अंदर में योगदान देना आवश्यक होगा। और ये जो आपकी बहाली है कोई सरकारी सेवा नहीं है, इन बातों को ध्यान रखिएगा। कोई अतिरिक्त आपको सुविधा नहीं मिलेगा, जो सैलरी आपको बताया गया वही सैलरी है। तो इस प्रकार आपकी आवेदन होगी। आने वाले समय में ये जो मुख्यमंत्री खेल विकास योजना अंतर्गत एकल राज्य आवासीय प्रशिक्षण केंद्र देखते हैं बॉक्सिंग का, ये सभी जिला में शुरू होने वाली है। तो सभी जिला में आपको आने वाले कुछ समय में रसोईया की बहाली आपको मिलेगा। जिन जिला के लिए ये बहाली आती है उन जिला के कैंडिडेट ही आवेदन कर पाएंगे, इन बातों को ध्यान रखिएगा। बाकी हमने आप, आपको ओवरऑल पूरी जानकारी बताया। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर कर दीजिए और आप अपने जिला से संबंधित जानकारी जानना चाहते हैं तो जिला का नाम कमेंट कर कर आप बता सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।